हेलो डियर स्टूडेंट, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो डियर स्टूडेंट, आज हम पढ़ाने वाले हैं class 8 का जो है सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक जीवन का जो है अध्याय 3 है, यानी चैप्टर 3 है, संसदीय सरकार, लोग व उनके प्रतिनिधि। ठीक है, इस चैप्टर को आप जो है पढ़ लीजिएगा। इस चैप्टर का जो भी प्रश्न अभ्यास रहेगा इस वीडियो में आपको मिल जाएगा। यदि अपने मन से प्रश्न अभ्यास बना लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है, यदि नहीं बनता है तब इस वीडियो का सहारा लीजिएगा और इस वीडियो को जो है कंटिन्यू देखिए, ठीक है, एंड तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। फटाफट वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो कह रहा है प्रश्न अभ्यास पहला कह रहा है, ठीक है, पहला देखते हैं। हमारे यहाँ 18 वर्ष से अधिक उम्र, अधिक उम्र के सभी लोग को वोट देने का अधिकार है। आपकी समझ में यह का ठीक है? तो इसका आप उत्तर लिखिएगा इस प्रकार। तो देखिए इसका उत्तर होगा हाँ, यह ठीक है, क्योंकि 18 वर्ष के युवा में इतनी परिपक्वता आ जाती है कि वे अपने मत का प्रयोग कर सके। ठीक है, तो चलिए अब हम दूसरा देख लेते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न कर रहा है, लोकसभा जनभावनाओं और जनता की अपेक्षाओं की अभिव्यक्ति का मंच है। क्या आप इन वाक्यों से सहमत हैं? कारण सहित समझाएँ। ठीक है, कारण सहित इसको बताना है, तो इसका उत्तर होगा हाँ, मैं उपयुक्त वाक्य से पूर्ण सहमत हूँ। लोकसभा में जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधि जाते हैं। लोगों का अपने अपने जनप्रतिनिधि से काफ़ी अपेक्षाएँ रहती है। वे जो है उनसे अपनी हर समस्याओं का समाधान जो है हक पूर्वक चाहते हैं। अतः लोकसभा जनभावनाओं और जनता की अपेक्षाओं की जो है अभिव्यक्ति का मंच है। ठीक है, तो चलिए तीसरा कह रहा है प्रश्न, लोकतांत्रिक शासन में आम लोगों की भागीदारी। ठीक है, आम लोगों की भागीदारी किस तरह से होती है, उदाहरण जो है उदाहरण देके समझाना है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं।
इसका उत्तर इस प्रकार है, आम लोग अपने मत का प्रयोग कर संसद और विधानसभा में प्रतिनिधियों को भेजते हैं। यही प्रतिनिधि जनता के हित में शासन का कार्य करते हैं। अतः लोकतांत्रिक शासन में आम लोगों की भागीदारी अप्रत्यक्ष रूप से होती है। आगे बढ़ते हैं। चौथा कह रहा है, केंद्र में सरकार बनने के लिए किसी भी दल या दलों की गठन गठबंधन के पास होने वाले आवश्यक बहुमत का क्या अर्थ है? एक उदाहरण देके समझाएँ, ठीक है। तो इसका उत्तर हो जाएगा, भारत में किसी भी दल को संसद में सरकार बनने के लिए 543 कुल सीटों की जरूरत होती है, लेकिन जो है कम से कम दो सौ बहत्तर सीटों की आवश्यकता होती है। अतः संसद में सरकार बनने के लिए आवश्यक बहुमत का अर्थ है, अतः संसद में सरकार बनने के लिए आवश्यक बहुमत का अर्थ है कुल दो सौ बहत्तर सीटें कम से कम प्राप्त करना किसी एक दल को जो है अथवा गठबंधन को दल को, गठबंधन के दल को, ठीक है। अब चलिए आगे देख लेते हैं। तो चलिए पाँच नंबर देख लेते हैं। पाँच नंबर का रहा है, संसद संसद मंत्री परिषद पर किन किन तरीकों से नियंत्रण करती है? इनमें से आपको कौन सा तरीका सबसे असरदार लगता है और क्यों? इसका उत्तर देख लेते हैं। इसका उत्तर है, संसद मंत्री परिषद पर इन तरीकों से नियंत्रण करती है, ठीक है। तो पहला देख लेते हैं। पहला है प्रश्नकाल के दौरान प्रश्न पूछना। दूसरा है सरकार के नियमित नीतियों और कार्यक्रमों की आलोचना करना। तीसरा है सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पेश करना। तो इनमें जो है आपको सबसे ज़्यादा कौन अच्छा लगता है? तो आप लोग लिख लीजिएगा। हमें जो है तीसरा नियम जो है नियंत्रण अच्छा लगता है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलता है अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। Thank you for watching my video.